गाइस अगर आप लोगों ने C plus plus series को देखा तो अभी तक आप लोगों को थोड़ा ऐसा लग रहा होगा कि हम थोड़ा सा ज़्यादा ही क्लासेस एंड ऑब्जेक्ट्स में घुस गए हैं और हम क्लासेस एंड ऑब्जेक्ट्स में डेफिनेटली गए, लेकिन यहाँ पर हमने सीखी classes and objects just because हम लोग अपना C plus plus में कमांड रखना चाहते थे। C plus plus एक ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड लैंग्वेज है, हम इसको अच्छी तरह से सीखना चाहते थे, इसलिए हम क्लासेस एंड ऑब्जेक्ट वाली डायरेक्शन में गए। अब यहाँ पर मैं एक बात आप लोगों को बताना चाहता हूँ। देखो, यहाँ पर हम लोगों ने अभी तक इतनी अच्छी ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग पढ़ ली है कि डेफिनेटली आप लोगों को कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है, इस बात की मैं आपको गारंटी दे सकता हूँ। अब हम लोग यहाँ से मूव करेंगे ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग से थोड़ा, और डेफिनेटली ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग से मूव करेंगे मतलब ये नहीं है कि अब हम क्लासेस एंड ऑब्जेक्ट्स का डील नहीं करेंगे। हम क्लासेस एंड ऑब्जेक्ट सब समझते हैं, डील उसके साथ करेंगे अब भी हम लोग, लेकिन अब हम फाइल की तरफ मूव करेंगे और C plus plus जिस तरह से फाइल्स के साथ डील करती है उसको हम थोड़ा सा बेसिक लेवल पे पहले समझेंगे और उसके बाद मैं आप लोगों को यहाँ पर बताऊंगा इम्प्लीमेंटेशन कोड में कि किस तरह से किया जाता है। लेकिन सबसे पहले एक फ़ाइल होती क्या है, अगर मैं आप लोगों से सवाल पूछूँ तो आपका जवाब क्या होगा? अगर आप लोग एक कंप्यूटर साइंस स्टूडेंट नहीं है जो कि कंप्यूटर पे ज़्यादा ध्यान नहीं देते हैं, तो आप लोग ये कहेंगे फ़ाइल वो चीज़ होती है जो कि आप कंप्यूटर में खोलते हैं और ज़्यादा कभी सोचा नहीं ये क्या है, और इस तरह से मे बी आप लोग जो है सोचें, इट डिपेंड्स, ठीक है। लेकिन अगर आप ध्यान से देखें, एक कंप्यूटर साइंस वाले माइंड के साथ सोचें, तो आप क्या कहोगे? आप फाइल की क्या डेफिनेशन मुझे दोगे? आप बोलोगे कि फ़ाइल एक पैटर्न है, एक डेटा का पैटर्न है जिसको स्टोर करके रख दिया गया है डिस्क में, ठीक है, यानी कि डिस्क में उसको रख दिया गया। अगर मैं कह रहा हूँ 1 2 3, तो मैं उस 1 2 3 पैटर्न को स्टोर करके रख दे रहा हूँ एक टेक्स्ट फाइल। ये एक पैटर्न है, hash I N C L U D E, ये एक पैटर्न है। फिर एम के बाद ये एंगुलर ब्रैकेट क्लोज हुआ, उसके बाद एक न्यू लाइन आई। ज़रा इसको तोड़ के देखो, इसको तोड़ के मरोड़ के देखो, इसके टुकड़े कर दो फाइल के, और टुकड़े करके देखो ये है क्या चीज़। ये कैरेक्टर का समाहार ही है। एक टेक्स्ट फाइल क्या है, कैरेक्टर से मिलके बनी है। बस ये है कि कहीं कहीं पे आपका न्यू लाइन कैरेक्टर आ रहा है, कहीं सेमी कॉलन जैसा कैरेक्टर आ रहा है, कहीं स्पेस आ जा रही है। मैं इस फाइल को आपको मुंह से पढ़ के सुना सकता हूँ, मुंह से, अपने मुंह से, यानी कि मैं टेलीफोन पे आपको बता सकता हूँ कि हेलो शुभम, फाइल लिखो, हैश लिखो, आई लिखो, एन लिखो, सी लिखो, एल लिखो, D, sorry U D E, फिर लगा दो लेस देन का साइन, I O stream, पूरा मैं ये डिक्टेट कर सकता हूँ यहाँ से लेके पूरा यहाँ तक। तो ये क्या है? ये एक पैटर्न है। क्या कभी आपने सोचा कि एक फाइल एक पैटर्न है? तो ये वाली आपको जो है समझ लेके आगे बढ़ना है कि भाई फाइल एक पैटर्न है। चलो एक कदम और आप लोगों को एक लेयर ऑफ एब्स्ट्रैक्शन पे और लेके जाता हूँ। अब ये हैश जो है, अगर मुझे इस हैश के भी टुकड़े करने पड़ गए तो कैसे करूँगा मैं इस। अब आप कहोगे यार ये तो ऑलरेडी एक कैरेक्टर है, उसके क्या टुकड़े करने पड़ गए। अब मैं यहाँ पर आप लोग को एक बात बताता हूँ, एस्काई कैरेक्टर्स, ठीक है, एस्काई वैल्यू, एस्काई वैल्यू जिसकी बात हमने करी है इस, अ, कोर्स में ऑलरेडी, बट एस्काई टेबल यहाँ पर सी एम यू की कोई वेबसाइट खुली है और एस्काई वैल्यूज़ इन बाइनरी, ठीक है, मैं यहाँ पर एस्काई वैल्यूज़ इन बाइनरी देख रहा हूँ। अब यहाँ पर मैं एक बात बोलूँगा, ठीक है, ध्यान से सुनना। अब मैंने एस्काई वैल्यू की बात करी थी आपसे और मैंने आपको एस्काई टेबल के बारे में बताया था और मैंने कहा था वहाँ पर कि जो एक कैरेक्टर होता है वो कैरेक्टर को हम एक नंबर से डिनोट कर देते हैं, जैसे कि नल कैरेक्टर का क्या है, ज़ीरो है, फिर एस ओ एच का क्या है, वन है। ये सारे एक एक कैरेक्टर हैं, सब एक एक कैरेक्टर हैं अपने अंदर। और यहाँ पर जो आपका ए बी सी डी ये स्टार्ट होता है कहाँ से, पैंसठ से स्टार्ट होता है। स्मॉल ए का अलग होता है, आप बत्तीस जोड़ दो उसमें, स्मॉल ए का हो जाएगा नाइन्टी सेवन, ठीक है। तो ये सारे के सारे कैरेक्टर की मैपिंग है इंटीजर में, ठीक है। अब सुनना मेरी बात, अब अगर मैं इस इंटीजर को बाइनरी में कन्वर्ट कर दूं, बाइनरी क्या होता है, जीरोस एंड वंस होता है, और इंटीजर टू, नॉट स्पेसिफिकली मुझे इंटीजर नहीं बोलना चाहिए, डेसिमल बोलना चाहिए, decimal is the word. Decimal को बाइनरी में मैं अगर कन्वर्ट करूं यहाँ पर तो ये कुछ ऐसा दिखेगा। देखो ये क्या है, ज़ीरो को कन्वर्ट कर दिया बाइनरी में, वन को कन्वर्ट कर दिया बाइनरी में। जब आप कोई गिनती लिखते हो one two three four five six seven eight, आप छोटे हो गए जब एल के जी में जाते होगे, नर्सरी में आपकी टीचर डांट के आपको लिखवाती होगी one two three four five six seven, तो उसका क्या मतलब होता है? जब वो कहती है वन टू टेन लिखो या वन टू हंड्रेड लिखो, उनका मतलब क्या होता है? उनका मतलब होता है वन टू हंड्रेड लिखो सिर्फ इन दस कैरेक्टर्स का यूज़ करके, zero one two three four five six seven eight nine. और मैं इनको कैरेक्टर्स इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि ये वही है, मैं इनका यूज़ करके आपसे सौ तक गिनती करने को बोल रहा हूँ। मैं कह रहा हूँ कि भाई आपको ये दस कैरेक्टर्स का यूज़ करना है, इनको मिला जुला के सौ तक गिनती करो या हज़ार तक गिनती करो या दस हज़ार तक गिनती करो। मैं बहुत बेसिक आपको यहाँ पर बताने जा रहा हूँ जो कि बहुत ही कम लोग C plus plus कोर्स में आपको बताएंगे, लेकिन मेरे हिसाब से मेरे लिए बहुत ज़रूरी है आपको बताना। Zero one two three four five जब हम गिनती कर रहे हैं तब हम किस उसमें लिख रहे हैं, किस भाषा में लिख रहे हैं? हम ज़ीरो टू नाइन की भाषा में लिख रहे हैं। कुछ ऐसा समझ लो कि मुझे ज़ीरो से लेके नाइन तक यूज़ करना है। भाई अगर मैं यहाँ पर लिख देता हूँ एक बड़ा सा नंबर, तो मैं कुछ भी नंबर लिख लूँ, कितना ही बड़ा नंबर लिख लूँ, चार लाख लिख लूँ, दस लाख लिख लूँ, बीस लाख लिख लूँ, मैं नंबर तो वही यूज़ करूँगा ना ज़ीरो से नाइन तक। तो ये शर्त होती है डेसिमल में। डेसिमल में क्या शर्त होती है कि आप zero one two three four five six seven eight nine तक ही यूज़ कर सकते हो। और बाइनरी में क्या शर्त होती है? बाइनरी में शर्त होती है आप ज़ीरो और वन ही यूज़ कर सकते हो।
ठीक है, तो डेसिमल को बाइनरी में कन्वर्ट किया जा सकता है। और जिस तरह से मैं ज़ीरो को मुझे सिर्फ एक कैरेक्टर में लिखना पड़ रहा था, क्योंकि भाई मेरे पास दस कैरेक्टर थे यहाँ पे, अब क्योंकि मेरे पास यहाँ पर सिर्फ दो हो जाते हैं तो यहाँ पर मुझे कितने कैरेक्टर लगते हैं इसको रिप्रेजेंट करने में, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। तो ये एट बिट का बाइनरी नंबर मैंने बना दिया। मैं चौंसठ बिट का भी बना सकता हूँ, मैं एक सौ अट्ठाईस बिट का भी बना सकता हूँ। बस ये जितनी बिट मैं ले लूँगा उतना बड़ा नंबर मैं रिप्रेजेंट कर सकता हूँ। ठीक है, समझ गए आप लोग? चलो ये चीज़ तो आप लोग जो है समझ गए। अब ज़ीरो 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 ये यहाँ पर ज़ीरो का हो गया, ठीक है, वन में यहाँ पर वन आ जाएगा, फिर उसके बाद टू का वन ज़ीरो होता है, क्योंकि मैं दो तो यूज़ कर नहीं सकता, शर्त है ये ज़ीरो वन यूज़ करूँगा, तो ये बाइनरी में मैंने कन्वर्ट कर दिया। अब बाइनरी में कंप्यूटर बाइनरी समझता है क्या मतलब है? लोग बोलते तो है भाई कंप्यूटर बाइनरी समझता है, इस बात का क्या मतलब है? कंप्यूटर हिंदी क्यों नहीं समझता भाई, बाइनरी क्यों समझता है? इसका सवाल का जवाब देता हूं मैं आपको, क्योंकि कंप्यूटर इंसान नहीं है। इस बात को समझने की कोशिश करो, कंप्यूटर क्या है? कंप्यूटर स्विचेस से मिलकर बना हुआ है, कंप्यूटर स्विचेस से मिलकर बना हुआ है। ध्यान से सुनना, या तो वो स्विच को ऑन किया जा सकता है या उस स्विच को ऑफ किया जा सकता है। अगर आप लोग पढ़ें इलेक्ट्रॉनिक्स में ट्रांजिस्टर एज अ स्विच, तब आपको पता चलेगा कि एक ट्रांजिस्टर का इस्तेमाल किया जा सकता है एज अ स्विच, जिसको हम कई बार बंद खोल सकते हैं। और ये कोई आपके वो घर का लाइट वाला स्विच नहीं होता है कि आप कहोगे स्विच तो मेरे पास भी है, पाँच रुपये का मिल जाता है, ट्रांजिस्टर का क्यों बनाऊँ मैं? ये ट्रांजिस्टर एज अ स्विच जब यूज़ होता है तब एक रिवॉल्यूशनरी बात वहाँ पर ये होती है कि इसको आप बहुत ही तेज़ी के साथ ऑन ऑफ कर सकते हो। समझ रहे हो कितनी तेज़ी के साथ आप कर सकते हो, आप इमेजिन भी नहीं कर सकते कि आप मिलियंस ऑफ टाइम्स कर सकते हो in a matter of second इसको ऑन और ऑफ। इससे क्या होगा, इससे डेटा आप ट्रांसमिट कर पाओगे बहुत तेज़ी से। अब आप ज़रा मुझे ये बताओ, मेरे, मेरे सवाल का जवाब सब देंगे कमेंट्स में, क्योंकि मैं एक्स्ट्रा चीज़ ये समझा रहा हूँ, आपकी कोर जो जड़ें होती है ना कंप्यूटर साइंस की फाउंडेशन होती है वो मजबूत करने के लिए। मुझे सब कमेंट में नीचे बताओ कि यहाँ पर क्या मैं इस प्रोग्राम को, जो कि मैंने अभी ये कैरेक्टर्स के फॉर्म में रीड किया, क्या मैं इस प्रोग्राम को zero one zero one zero one zero one बोल के टेलीफोन पे बता सकता हूँ या नहीं? हाँ या ना में देना जवाब। और अगर आपने गलत भी दिया ना जवाब, मुझे कमेंट चाहिए बस सबका, गलत भी दिया तो मैं सही बताऊंगा क्या है। आई होप सबने कमेंट कर दिया होगा, प्लीज़ कमेंट कर देना। मैं यहाँ पर एक एक्स्ट्रा स्टेप लेके आप लोग को समझा रहा हूँ। अब देखो, बहुत सारे लोगों ने बोला होगा नहीं कर सकते, मे बी, ठीक है, मुझे पता है आप लोग में से बहुत सारे लोगों को पता है, लेकिन मैं उन लोगों को ले रहा हूँ भी जिन्होंने गलत जवाब दिया। अब जिन्होंने गलत जवाब दिया उन्होंने गलत क्यों दिया जवाब ये समझते हैं। उन्होंने सोचा यार कि चलो अगर ये नंबर मैंने ये बोल भी दिया फ़ोन पे कि ज़ीरो बोल दिया, वन बोल दिया, वन ज़ीरो बोल दिया, तो पता कैसे चलेगा, कैसे इसको डिकोड करेगा बंदा। अब मान लो मुझे ये जो प्रोग्राम है ये फ़ोन पे बताना है किसी को, और शर्त यह है कि मैं ज़ीरो और वन ही बोल सकता हूँ, सिर्फ कुछ और नहीं बोल सकता। डी बोलना अलाउड नहीं है, ना ई बोलना अलाउड है, ना एल बोलना अलाउड है। मैं बहुत बेसिक बता रहा हूँ आपको मैसेज कैसे ट्रांसमिट होता है तार की मदद से। जो तार में आ जाता है ना, इंटरनेट चलता है जो, आप कहते हो यार तार से कैसे जा रही है बात मेरी, उसको बता रहा हूँ मैं बहुत ही फंडामेंटल लेवल पे। देखो, अगर मुझे हैश बोलना है फ़ोन पे तो सबसे पहले मैं क्या बोलूँगा, मैं सबसे पहले ये बोलूँगा कि मैं यूज़ कर रहा हूँ आठ बिट का नंबर, यानी कि आठ बिट के नंबर से मैं कैरेक्टर को रिप्रेजेंट कर रहा हूँ। ये इंफॉर्मेशन जो फ़ोन पे दूसरी साइड है उसको ये बात पता होनी चाहिए। ये प्रोटोकॉल है, मतलब कि आठ बिट से बनेगा मेरा कैरेक्टर, ठीक है। दो दो चार दो छः दो आठ। अब मुझे अगर ज़ीरो बोलना है तो मैं सिर्फ ज़ीरो नहीं बोलूँगा, मैं बोलूँगा zero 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 zero. अगला बंदा बोलेगा अच्छा, फिर मैं बोलूँगा zero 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 one zero, ठीक है। तो बोलेगा अच्छा भाई ये इस कैरेक्टर की बात कर रहा है, ठीक है। और इस तरह से जो है मैं अपना मैसेज ट्रांसमिट कर दूंगा। अब मैं आपको बताता हूँ इस मैसेज को ट्रांसमिट करके मुझे बोलना है हैश, ठीक है। तो मैं क्या बोलूँगा, अगले बंदे को पता है कि आठ बिट कलेक्ट करनी है उसको एक कैरेक्टर के लिए, ठीक है, अगले बंदे को पता है। तो मैं यहाँ पर कंट्रोल एफ ही कर लेता हूँ, यहाँ पर हैश डालता हूँ, मैं बोलूँगा zero zero one zero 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 one one, फिर मैं बोलूँगा आई, ठीक है। मैं यहाँ पर बोलूँगा स्मॉल आई है, कैपिटल I नहीं है, याद रखना, स्मॉल आई है, ठीक है। मैं बोलूँगा फिर zero one one zero one zero zero one, अगला बंदा बोलेगा अच्छा जी आगे बोल। फिर मैं बोलूँगा एन, ठीक है, एन बोलूँगा, ठीक है। एन क्या है, zero one one zero one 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 zero. ऐसे ही मैं क्या करूँगा, यहाँ से लेके पूरा बोल दूंगा नीचे तक, एकदम नीचे तक बोल दूंगा, ठीक है। तो जब मैं ऐसा करूँगा तो आप कहोगे ऐसा क्यों कर रहे हैं, ऐसा इसलिए कर रहे हैं इसको तार से ट्रांसमिट करने के लिए जो इन्फॉर्मेशन है। अब मैं फ़ोन पे तो बोल दूंगा, ये मेरा मुंह से तो मैं बोल सकता हूँ R E T U R N zero, return zero लिख दो, सेमी कॉलन लिख दो, लेकिन मैं इस पूरी इन्फॉर्मेशन को ज़ीरो और वन की फॉर्म में भेज सकता हूँ, ट्रांसमिट कर सकता हूँ। और ये जो ज़ीरो और वन की ये जो स्ट्रीम है, इसको स्ट्रीम बोलते हैं, डेटा स्ट्रीम बोलते हैं। इस स्ट्रीम की मदद से मैं डेटा को भेज सकता हूँ, ठीक है। अब C प्लस प्लस में वापस आ जाते हैं। ये जो मैंने बेसिक बात बताई, ये एक तरह से फाउंडेशन ऑफ कंप्यूटर साइंस का टॉपिक है, मैं इस पर ज़्यादा नहीं जाऊंगा। लेकिन अगर आप लोग को एक कोर्स चाहिए एक छोटा सा जो कि इस तरह की बातें करता हो, समझाता हो पूरा ये सब चीज़ें बेसिक लेवल पे किस तरह काम करती हैं, तो मैं एक कोर्स बना दूंगा अलग से छोटा सा। लेकिन मुझे नहीं लगता कि उतनी आएगी डिमांड उसकी। अगर आए कमेंट्स, अगर लोगों ने बोला, डेफिनेटली अब मैं बनाऊंगा उसको, ठीक है। अब मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, C प्लस प्लस पर आ जाता हूँ वापस से। C प्लस प्लस में फ़ाइल क्या है? अब फाइल C प्लस प्लस की कोई नई फाइल नहीं है, ये वही फाइल है जो कंप्यूटर में यूज़ होती है। गेम की फाइल हो, चाहे आपका कोई डॉक्यूमेंट हो, एम एस वर्ड की फाइल हो, अरे कोड की फाइल क्यों ना हो। अभी कोड की फाइल की बात की है मैंने, ट्यूट fifty dot C P P जो बनाया, जो कि बना हुआ था मतलब पहले से। तो ये जो फाइलें हैं ये क्या है, इसमें इंफॉर्मेशन है, और इंफॉर्मेशन इसमें बेस लेवल पे जाएं अगर तो ज़ीरो वन के फॉर्म में स्टोर्ड है, लेकिन ये इंफॉर्मेशन हमको C plus plus directly store करने के लिए कुछ क्लासेस देता है जिनकी बात हम आगे करने वाले हैं। लेकिन यहाँ पर ज़रा ये देख लेते हैं कि जो हमारा प्रोग्राम है वो किस तरह फाइल से बात करता है, ठीक है। तो मैं अब आप लोगों को यहाँ पर समझाता हूँ कि जो आपका प्रोग्राम है, प्रोग्राम जो है आपका मान लो ये आपका प्रोग्राम है, ठीक है। अब ये प्रोग्राम किस तरह बात करेगा आपके डेटा फाइल से, आपके कंसोल से, उन सब चीज़ों से, ठीक है। तो मैं अभी यहाँ पर क्या करूँगा, मैं आपको बताता हूँ कि ये जो प्रोग्राम है ये अभी डेटा फाइल से किस तरह बात करेगा वो भी बात कर लेते हैं, लेकिन यहाँ पर मैं अभी क्या करूँगा कि आपको ये बताता हूँ कि ये आउटपुट दे सकता है, ठीक है। यहाँ पर मैं एक टेक्स्ट बॉक्स लगाऊंगा, छोटा सा टेक्स्ट बॉक्स लगाऊंगा, और यहाँ पर बस मैं ये समझाना चाहता हूँ कि ये जो प्रोग्राम है ये आउटपुट कर सकता है कंसोल में सी आउट की मदद से, ठीक है। सी आउट की मदद से ये स्क्रीन पर प्रिंट कर सकता है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ can print on screen using C out, ठीक है। तो ये सी आउट की मदद से प्रिंट कर लेगा स्क्रीन पर। थोड़ा बड़ा ही कर लेते हैं यार, क्या ही आ रहा है, ठीक है। आई होप कि आपको दिख रहा होगा और I just hope कि यार आपको समझ में आ जाए बस, ठीक है। तो ये जो सी आउट है हमारा उसकी मदद से ये स्क्रीन पे प्रिंट कर सकते हैं। और मैं यहाँ पर बना देता हूँ एक कंसोल, ठीक है। ये हमारा कंसोल है, ठीक है। अब कंसोल आउटपुट है, कंसोल इनपुट है, ठीक है। तो मैं कंसोल आउटपुट और इनपुट दोनों अलग अलग बना देता हूँ। और ये क्या होता है, ये स्क्रीन होता है या फिर मॉनिटर होती है आपकी, ठीक है। ये मैंने बना दिया। अब ये है कंसोल आउटपुट, ठीक है। तो मैं इसको ज़रा यहाँ पे मिला देता हूँ और उसी के साथ साथ आपका एक कंसोल इनपुट भी होता है, ठीक है। तो मैं इसका एक रेप्लिका बनाऊंगा और यहाँ पर कंसोल इनपुट बना दूंगा। और यहाँ पर समझाने का मतलब बस ये है कि कंसोल इनपुट, आउटपुट नहीं इनपुट। और स्क्रीन मॉनिटर की जगह मैं क्या करूँगा, यहाँ पर स्क्रीन मॉनिटर की जगह मैं लिख दूंगा कीबोर्ड, क्योंकि जो आपका इनपुट होता है वो आता है आपके कीबोर्ड से, ठीक है। अब ये जो कीबोर्ड है ये इस प्रोग्राम को दे सकता है इनपुट्स, ठीक है। तो मैं इस प्रोग्राम को दिलवा दूंगा इनपुट, मैं कहूँगा ये प्रोग्राम को इनपुट दे सकता है और उसी के साथ साथ प्रोग्राम कंसोल पर कुछ भी प्रिंट कर सकता है, यानी कि मैं इनपुट दे सकता हूँ इसकी मदद से, कीबोर्ड की मदद से सी इन यूज़ करके। तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ C in can be use to input, और मैं इस तरह से बना देता हूँ इसको। और सी आउट जब आप लिखते हो तो आपको भी मालूम ही होगा, आप इतना आगे आ चुके हो कोर्स में, डेफिनेटली आपको मालूम होगा, बट अगेन मैं थोड़ा सा आपको यहाँ पर लिख के बता रहा हूँ ये चीज़, ठीक है। तो हमने यहाँ पर देखा कि प्रोग्राम जो है उसको हम कीबोर्ड से इनपुट दे सकते हैं और प्रोग्राम को हम बोल सकते हैं कि स्क्रीन पर आउटपुट कर दो, ठीक है। ये इंटरेक्शन हो गया प्रोग्राम का किसके साथ, ये इंटरेक्शन हो गया प्रोग्राम का कंसोल के साथ। अब यही जो C++ प्रोग्राम है इसको मैं सी पी पी प्रोग्राम लिख देता हूँ, ठीक है। ये एक C++ प्रोग्राम है, हम अभी C++ की बात कर रहे हैं, बट किसी भी लैंग्वेज में काइंड ऑफ सेम रहती हैं चीज़ें, ठीक है। मैं अभी C++ की बात कर रहा हूँ, लेकिन अब C++ प्रोग्राम क्या कर सकता है, बात कर सकता है फाइल से भी, ठीक है। और फाइल्स क्या है, अभी हमने बात करी फाइल्स क्या है, डेटा का कलेक्शन जो कि आप डिस्क पर स्टोर करके रख सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने क्या किया, फाइल बना दी एक, ठीक है। तो एक फाइल है ये, ठीक है। डेटा फाइल्स हैं बहुत सारी, एक दो तीन चार पाँच छः आठ दस जितनी भी हो सकती हैं। अब मैं यहाँ पर क्या कर सकता हूँ, मैं इस फाइल में राइट कर सकता हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले तो मैं लिख दूंगा यहाँ पर कि मैं इस फाइल में राइट कर सकता हूँ।
और उसी के साथ साथ मैं फाइल में रीड भी कर सकता हूँ, ठीक है। फाइल का मैंने एरो गलत बना दिया, मैं यहाँ पर इससे यहाँ पर यानी कि फ्लो होगा इंफॉर्मेशन का कहाँ से कहाँ तक, फाइल से प्रोग्राम तक होगा, ठीक है। फाइल से प्रोग्राम तक जब फ्लो होगा तो कैन रीड द फाइल, उसको बोलेंगे रीडिंग द फाइल. तो मैं रीड कर सकता हूँ फाइल को, मैं राइट कर सकता हूँ फाइल में। ये मेरा C++ का प्रोग्राम है। ये प्रोग्राम क्या कर सकता है, फाइल से इंटरैक्ट कर सकता है, कंसोल से इंटरैक्ट कर सकता है। मैं ये एरो हटा देता हूँ, मैंने यहाँ पर बता दिया कि राइट कर सकता है फाइल में, डेटा भेज सकता है फाइल में और डेटा रीड कर सकता है फाइल से, ठीक है। तो आई होप कि ये चीज़ आपको समझ में आ गई होगी, ठीक है। अब स्ट्रीम की बात करते हैं, ये स्ट्रीम क्या होती है। और यहाँ मैं गेम की स्ट्रीम की, पबजी वाली स्ट्रीम की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं बता दूँ पहले ही, अगर आप सोचो कि यहाँ पे मैं स्ट्रीम करने वाला हूँ अभी, वो कर ले करेंगे कभी बाद में, लेकिन स्ट्रीम बताता हूँ क्या होता है। तो स्ट्रीम जो होता है वो एक इंटरफेस होता है डेटा ट्रांसफर के लिए, फ़ाइल C++ प्रोग्राम या फिर C++ program to file. अब ये जो स्ट्रीम होती है दो तरह की होती है, तो इनपुट स्ट्रीम होती है। इनपुट स्ट्रीम क्या होती है? इनपुट स्ट्रीम वो होती है जिससे इनपुट लिया जाता है, जिससे डेटा रिसीव करा जाता है। आउटपुट स्ट्रीम क्या होती है? जिससे आउटपुट करा जाता है, जैसे सी आउट, ठीक है, वो आउटपुट स्ट्रीम लेके स्क्रीन पर दिखा देता है, ठीक है। आई होप इतना समझ में आ गया होगा। फाइल में भी हमारे पास दो तरह की स्ट्रीम होती है, इनपुट स्ट्रीम और आउटपुट स्ट्रीम, ठीक है। तो फाइल में दो तरह की स्ट्रीम होंगी, इनपुट स्ट्रीम। इनपुट स्ट्रीम में क्या होगा, फाइल में अगर मुझे कुछ रीड करना है तो वो इनपुट स्ट्रीम आएगा, यानी कि इनटू द प्रोग्राम, प्रोग्राम के अंदर, ठीक है। और जब मैं लिख रहा हूँ फाइल में तो आउटपुट, यानी कि जो इंफॉर्मेशन का फ्लो होगा वो फाइल की तरफ होगा, ठीक है। तो आप डिस्क से, जब मैं डिस्क बोल रहा हूँ तो उसका मतलब ये है फाइल, यानी कि जो आपकी हार्ड डिस्क में फाइल है मैं उससे रीड कर सकता हूँ डेटा इनपुट स्ट्रीम की मदद से। इनपुट स्ट्रीम एक ज़रिया है, वो ज़रिया है जिससे आएगा मेरा डेटा प्रोग्राम के अंदर, और आउटपुट स्ट्रीम एक ज़रिया है जिससे जाएगा डेटा मेरी फाइल के अंदर, ठीक है। अब ये काम मैं करूँगा कैसे, कैसे मैं कोई कहानी लिखकर एक फाइल में राइट कर सकता हूँ C++ की मदद से, या फिर अगर मुझे कोई फाइल दे दी गए, अगर मुझे कोई फाइल दे दी जाए और मैं रीड करना चाहूँ उस फाइल से, वो मैं कैसे करूँगा, कैसे मैं लेकर आऊँगा डेटा अपने C++ प्रोग्राम के अंदर एक फाइल से, ये देखेंगे हम आने वाले वीडियो में। बट मेरे हिसाब से काफ़ी चीज़ें क्लियर हुई होंगी इस वीडियो से। मुझे बताना कैसा लगा आपको ये वीडियो, और अगर आपने अभी तक C++ का ये कोर्स एक्सेस नहीं किया है ज़रूर कर लेना यार, इसको यहाँ पर क्लिक करके बुकमार्क और यहाँ क्लिक करके शेयर। और सिर्फ वीडियो को लाइक करने से काम नहीं चलेगा, आपको ये कोर्स करना है शेयर अपने दोस्तों के साथ। तो ये लिंक उठाना है आपको व्हाट्सएप, फेसबुक, आपका जहाँ भी कंप्यूटर साइंस के दोस्त हैं जो कि इस सब चीज़ों में रुचि रखते हैं, और उसी के साथ साथ आपका कोई ऑफिस का ग्रुप हो सकता है, स्कूल का, कॉलेज का, देखो ग्रुप तो होंगे आपके पास शेयर करने की बहुत जगह है, बस कर देना। I'll be more than happy. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.